Fatehabad में बस स्टैंड परिसर में रोडवेज बस के आगे बाइक रोकने को लेकर बाइक सवार तीन युवकों और बस ड्राइवर और कंडक्टर के बीच विवाद हो गया। देखते ही देखते विवाद इतना बढ़ गया कि नौबत हाथापाई तक जा पहुँची और मौके पर जमकर मारपीट हुई। पूरी घटना का बस स्टैंड पर लगे सीसीटीवी में ये पूरा घटनाक्रम जो है वो कैद हो गया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर तीनों आरोपी युवकों को हिरासत में लेकर पूछताछ की। कंडक्टर की शिकायत पर तीनों आरोपी युवकों के खिलाफ CRPC के तहत FIR दर्ज कर तीनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। तो बस के आगे बाइक रोकने पर विवाद हुआ है और Fatehabad से खबर आपको बता रहे हैं, रोडवेज बस के आगे युवकों ने बाइक रोकी और जिसके बाद विवाद जो है वो ज्यादा बढ़ गया और तीन युवकों और बस ड्राइवर और कंडक्टर के बीच विवाद हो गया। देखते ही देखते विवाद इतना बढ़ गया कि नौबत हाथापाई तक पहुँच गई। मौके पर जमकर मारपीट हुई और वो तस्वीरें भी आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं। आप देख सकते हैं कि बस अड्डे पर कितनी ज्यादा भीड़ भाड़ है। एकदम से ही लोग इकट्ठे हो गए जब यह घटना घटी। और ये महज सिर्फ इतना सा मामला है कि बस के आगे बाइक रोक दी गई थी और विवाद इतना बढ़ गया कि हाथापाई तक पहुँच गया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर तीनों आरोपी युवकों को हिरासत में लेकर के पूछताछ की है। कंडक्टर की शिकायत पर तीनों आरोपी युवकों के खिलाफ CRPC के तहत FIR दर्ज कर तीनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। तो आपकी टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं किस तरह से पूरा मामला घटा है और किस तरह से एकदम से लोग इकट्ठे होते हैं जब ये मारपीट शुरू होती है। और मामला महज इतना ही है कि बाइक रोकी गई थी बस के आगे, लेकिन जब हटाने के लिए बाइक कहा गई तो लड़ाई हो गई और ये बात हाथापाई तक पहुँच गई। पुलिस ने संज्ञान लिया है इस मामले में और तीनों आरोपी युवकों को गिरफ्तार कर लिया है। कंडक्टर की शिकायत पर CRPC के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है। जितेंद्र मोंगा ज्यादा जानकारी के लिए संवाददाता फोन लाइन पर। जितेंद्र मोंगा, तस्वीरें हम दिखा रहे हैं, महज सिर्फ इतनी सी बात है कि बाइक रोडवेज के आगे खड़ी की गई है या कोई और भी मामला है?
नहीं, यही मेरा विवाद जो सामने आ रहा है, जो बाइक रोडवेज बस के आगे खड़ी थी और इसी बात को लेकर तू तड़ाक दोनों पक्षों में हुई और उसके बाद विवाद हाथापाई तक जा पहुँची। अब सीसीटीवी में तस्वीरें जो कैद हुई हैं Fatehabad बस स्टैंड का ये जो मामला है और प्रचालक की शिकायत पर पुलिस ने कार्रवाई की है। जी।
ठीक है, पुलिस ने कार्रवाई कर ली है। कंडक्टर से कोई आपकी बातचीत हुई, क्योंकि शिकायत उन्होंने ही दी थी?
यहाँ प्रचालक की शिकायत पर ही मामला जो है दर्ज किया गया है। सात इक्यावन जो धारा के तहत इन तीनों युवकों को गिरफ्तार कर लिया गया है।
हम्म ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए।